स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical page पर, जहां हमारी old paper की एक सीरीज चल रही थी जिसकी दो क्लासें हम ऑलरेडी प्रोवाइड करवा चुके हैं। आज हमारी थर्ड क्लास है जिसके अंदर हम बात करेंगे थ्योरी के क्वेश्चंस की। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, फोर पोल डीसी मोटर में आर्मेचर में डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कितने समांतर पथ होते हैं? तो अगर हम बात करें वेव वाइंडिंग के अंदर तो समांतर पथों की संख्या ए बराबर हमेशा दो होती है और लैप वाइंडिंग के अंदर ए बराबर पी होता है। तो यहाँ पे चार पोल है तो चार पोल तो समांतर पथ भी कितने हो जाएंगे, चार। लेकिन इसने बात की है डुप्लेक्स लैप, तो डुप्लेक्स के अंदर होता है ए बराबर पी इंटू टी, तो आपके पोल हो जाएंगे चार, तो आपके समांतर पथ कितने होंगे, आठ। तो यहाँ पे डीजीटी ने इसका आंसर जो है दो माना का गलत माना था, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी ड्राइव की विशेषता वक्र का नाम बताना। आपके पास एक डायग्राम दे रखा है, तो ये जो होता है वो होता है आपके टॉर्क एंड स्पीड, इन दोनों के बीच में। तो आंसर हो जाएगा आपका गति बनाम बलाघूर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं, ओवरहेड लाइनों पर उपयोग किए जाने वाले कंडक्टर का नाम क्या है? तो उसका नाम है A C S R. Full form होती है इसकी एल्यूमिनियम कंडक्टर सिलिकॉन रेनफोर्स्ड। तो ये फुल फॉर्म याद रखना, इसका भी कई बार फुल फॉर्म पूछ ली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्यों एक डीसी जनरेटर के आर्मेचर कोर पटलित होते हैं, यानी जो आर्मेचर होता है उसको लेमिनेटेड क्यों बनाया जाता है? तो वो हम करते हैं एडी करंट को कम करने के लिए। एक क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि जो आर्मेचर कोर है वो सिलिकॉन स्टील की क्यों बनाते हैं, तो वो होता है हिस्टेरेसिस हानि को कम करने के लिए। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो गया एडी करंट को कम करने के लिए। नेक्स्ट है पी डब्ल्यू एम का पूरा नाम, तो पल्स विथ मॉड्यूलेशन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, परिवर्तित गति पर उच्च बलाघूर्ण प्राप्त करने के लिए किस प्रकार की मोटर का उपयोग किया जाता है? तो उसके लिए हमारे पास थ्री फेज की मोटर होती है स्लिप रिंग। इसके अंदर हम क्या करते हैं, जो हमारा रोटर होता है वो हम कौन सा लेते हैं, वाउंड प्रकार का, और उस रोटर के बाहर हम क्या लगा देते हैं, रियोस्टेट लगा देते हैं। इसका स्टार्टिंग के अंदर हम उसको प्रतिरोध का मान उच्च रखते हैं और बाद में उसको कम कर देते हैं, जिसके कारण हमारे जो मोटर है वो उच्च स्टार्टिंग टॉर्क उत्पन्न करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिलिकॉन ट्रांजिस्टर के संचालन के लिए बेस एमिटर जंक्शन की न्यूनतम वोल्टेज क्या होती है? तो वो जीरो पॉइंट सात होती है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात करेंगे जीरो पॉइंट छः से जीरो पॉइंट सात। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइंडिंग में टेप का उद्देश्य क्या होता है? तो टेप का उद्देश्य होता है कंडक्टर पे लपेटने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीसी मोटर में करंट की दिशा किस नियम से निर्धारित की जाती है? तो वो होती है आपके फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल से। अब आप बुक्स के अंदर देखोगे तो वहाँ पे फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम आपको देखने को मिलता है, जिसके अंदर हम बाएं हाथ के नियम से घूर्णन दिशा, करंट और फ्लक्स को देखते हैं, टॉर्क को देखते हैं। और जो राइट हैंड रूल होता है उसके अंदर हम देखते हैं चालक की घूमने की दिशा, ईएमएफ और फ्लक्स, वो तीन चीज़ें होती है। अब इसके अंदर जो हम बात करें डीसी मोटरों के अंदर, इसका राइट आंसर इन्होंने माना है डी। उसके पीछे लॉजिक ये होता है कि राइट हैंड रूल के अंदर हम बात करते हैं ईएमएफ की दिशा याद करने के लिए, प्रेरित ईएमएफ। तो करंट भी जो होता है उसी ईएमएफ के कारण जो होता है प्रवाहित होता है, तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या माना है इन्होंने, फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल को माना है। Next question, single phase motor का नाम बताना है। तो यहाँ पे आप देखोगे रनिंग वाइंडिंग है, ये स्टार्टिंग वाइंडिंग है। स्टार्टिंग के श्रेणी क्रम में क्या लगा है, कैपेसिटर, वो भी परमानेंटली रूल। तो परमानेंट कैपेसिटर मोटर इसका नाम हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करेंगे, एक सक्रिय घटक कौन सा है, तो कैपेसिटर हो गया, इंडक्टर हो गया और रेजिस्टेंस, ये तो होते हैं अक्रिय घटक। तो सक्रिय हो जाएगा आपके ट्रांजिस्टर, डायोड, ये सब किसमें आते हैं, सक्रिय के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजली ट्रांसफार्मर में बुकोज रिले का क्या काम होता है, तो short circuit and overload protection. Next question, एक सिंगल फेज मोटर का कार्य सिद्धांत क्या होता है, तो सिंगल फेज मोटर जो होती है वो लेंज के नियम के आधार पर काम करती है। ये नियम कहता है कि पैदा होने वाला ईएमएफ उन्हीं कारणों का विरोध करता है जिनके कारण वो पैदा हुआ है। तो जो मेन सप्लाई वोल्टेज हम देते हैं मोटर को, उनके कारण एक बैक ईएमएफ पैदा होता है, वो बैक ईएमएफ मेन ईएमएफ का विरोध करता है, जिसके कारण मोटर जो है घूम जाती है। तो उसी सिद्धांत पे हमारी सिंगल फेज की मोटरें काम करती है। नेक्स्ट है, वितरण प्रणाली में वितरक के लिए सब स्टेशन को कौन सी विद्युत लाइन जोड़ती है? तो देखो वितरक क्या होता है, जो आपके ट्रांस जो आपके आसपास का जो जीएसएस होता है, वहाँ से जो आपके घर के पास में ट्रांसफार्मर होता है, वहाँ के लाइन को हम क्या बोलते हैं, वितरक बोलते हैं। वितरक प्रणाली में वितरक को वितरक प्रणाली में वितरकों के लिए सब स्टेशन को कौन सी विद्युत लाइन जोड़ती है? तो जो आपका जीएसएस होता है, ग्रेड सब स्टेशन, वहाँ से आपके गांव के अंदर जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है उसको हम क्या बोलते हैं, फीडर बोलते हैं, ठीक है। और इस ट्रांसफार्मर को हम क्या बोलते हैं, वितरक। जो आपके घर के पास में ट्रांसफार्मर है उसको वितरक ट्रांसफार्मर बोलेंगे। और उस वितरक ट्रांसफार्मर के अंदर जिस जीएसएस से लाइट आ रही है तो उनको जोड़ने वाली लाइन को हम फीडर बोलते हैं।
ठीक है, अब इस ट्रांसफार्मर से जो लाइट आपके पोल पे आ रही है, आपके घर के पास में जो पोल है उसको हम क्या बोलते हैं, सर्विस मेंस बोलते हैं। और इस पोल से आपके जो मीटर में लाइन आती है उसको हम सर्विस लाइन बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि रिकॉर्डिंग उपकरणों के लिए हिस्टेरेसिस मोटर प्रयुक्त क्यों है? क्योंकि ये शोर नहीं करती बिल्कुल भी। इसका जो रोटर होता है वो हाई हिस्टेरेसिस गुणांक वाले पदार्थ का बना होता है और इसके रोटर के ऊपर कोई दांते नहीं होते हैं, इसके कारण ये शोर नहीं करती। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओवरहेड लाइनों में प्रयुक्त संयुक्त का नाम आपको बताना है, ये क्या है? तो एक प्रकार का क्या होता है, जॉइंट है। ठीक है, जो ओवरहेड लाइनों के अंदर बनाया जाता है, इसका नाम होता है कंप्रेस्ड जॉइंट। तो ऑप्शन हो जाएगा आपके डी, ACSR के लिए संयुक्त संपीड़न या compress joint for ACSR। Next question है, एसी जनरेटर में डैम्पर वाइंडिंग का उपयोग करने का क्या उद्देश्य है? तो डैम्पर वाइंडिंग हंटिंग को, जो हंटिंग प्रभाव है उसको कम करने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसी ड्राइव में आईजीबीटी का क्या कार्य है? तो आईजीबीटी जो होता है मोटर की शक्ति को नियंत्रित करता है। दूसरा, आईजीबीटी की फुल फॉर्म भी कई बार पूछी गई है, तो याद रखना, insulated gate bipolar transistor. Next question, hard disk drive के लिए किस प्रकार की सिंगल फेज मोटर का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए स्टेपर मोटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीसी जनरेटर में किस प्रकार का वोल्टेज गतिशील रूप से प्रेरित होता है? तो चाहे मोड जो आपका जनरेटर हो या अल्टरनेटर, जो भी ईएमएफ पैदा होगा कौन सा होगा, एसी प्रकार का ही होगा। नेक्स्ट है, कंट्रोल पैनल वायरिंग में प्रयुक्त एसेसरीज का नाम बताना है। तो इसका नाम होता है डिन रेल, डिन रेल। और इसका उपयोग करते हैं जहाँ पे आपको बिना स्क्रू कसे कोई सामग्री फिट करनी हो, वहाँ पे हम इसका उपयोग कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें, आपके घर के अंदर जो एमसीबी बॉक्स लगा हुआ है उसके अंदर इसी प्रकार की डिन रेल लगी होती है, जिसके अंदर हम एमसीबी को बिना स्क्रू की सहायता से फिट कर देते हैं। तो ऑप्शन हो गया आपके बी। नेक्स्ट है, लिफ्ट में किस प्रकार की डीसी मोटर उपयोग करते हैं? तो लिफ्ट के अंदर हम कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट, अल्टरनेटर का भाग, तो ये आपके कौन सा हो जाएगा, सेलिएंट प्रकार का रोटर हो जाएगा। ऑप्शन आपके डी, मुख्य ध्रुव रोटर या सेलिएंट पोल रोटर। अगला क्वेश्चन है, अल्टरनेटर के रोटर को डीसी प्रदान करने वाले उपकरण का नाम, तो ये तो सब जानते हैं क्या होगा, एक्साइटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसी और डीसी आपूर्ति दोनों में से किस प्रकार के रिले का उपयोग किया जा सक जाता है? तो इम्पल्स रिले वो एसी और डीसी दोनों पे कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिजिटल सर्किट में बाइनरी कोडेड दशमलव प्रणाली का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है? तो वो क्या होता है? डेटा को संग्रहित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टार्टर प्रतीक का नाम बताना है, तो स्टार्टर कौन सा है? तो यहाँ पे आप देखोगे अंदर स्टार और डेल्टा का सिंबल बना हुआ है, तो कौन सा स्टार्टर हो जाएगा? Star delta starter. यहीं अगर आप यहाँ पे सिंबल के जगह यहाँ पे अगर आप डी ओ एल लिखा जाए तो डी ओ एल स्टार्टर हो जाएगा, और डी ओ एल स्टार्टर ना लिख के यहाँ पे अगर ऐसा सिंबल आता है तो आपके कौन सा हो जाएगा? Auto transformer starter. Next question, AC voltage stabiliser का प्रकार बताना है। स्टेबलाइजर का आपके डायग्राम दिया हुआ है, इनपुट वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज, बीच में एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है जिसके ऊपर तीन टेपिंग निकाली गई है। तो ये क्या है? एक टेप्ड स्टेबलाइजर है जिसके अंदर टेपिंग निकाली हुई है। अब इस टेपिंग को चेंज करने के लिए यहाँ पे एक स्विच लगा हुआ है रोटरी प्रकार का, तो उसको हम क्या करते हैं, मैन्युअली टेप को चेंज करेंगे। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? Manually tapped stabiliser, option D. Next question है, अल्टरनेटर के ईएमएफ समीकरण की गणना करने का सूत्र क्या है? तो ऑप्शन ए, ये होता है साधारण अल्टरनेटर के लिए। और अगर आपसे पूछ ले कि आदर्श अल्टरनेटर के लिए ईएमएफ समीकरण क्या होगा, तो वहाँ पे हम जो आप केडी है और केसी है इनको क्या मानते हैं, एक मान लेते हैं, इकाई मान लेते हैं। तो वहाँ पे फॉर्मूला आपका क्या हो जाएगा, four point four four into five F T. K P K D को हम क्या मान लेंगे, इकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिच कारक की गणना करने का सूत्र क्या होता है? तो वाइंडिंग पिच बटा पोल पिच, ऑप्शन आपके दे रखा है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा फिल्टर सर्किट रेक्टिफायर सर्किट में वोल्टेज स्पाइक्स को हटाने के लिए या हटाने में सक्षम है? तो एलसी फिल्टर है वो वोल्टेज स्पाइक्स को हटाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। नेक्स्ट है यूजेटी का कार्य क्या होता है? तो यूजेटी एक तो हम करते हैं ट्रिगर के रूप में इसका उपयोग करते हैं, और दूसरा रिलैक्सेशन ऑसिलेटर के रूप में इसका उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, तारों के गुच्छे को बांधने के लिए तो नायलॉन टाई का उपयोग करते हैं, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, एसी मोटर स्टार्टर का नाम बताना है। तो यहाँ पे आप देखोगे स्टार्टर है, ये आपके हैंडल लगा हुआ है स्टार और डेल्टा के अंदर, और नीचे आप देखोगे यहाँ पे ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। तो जिसमें ट्रांसफार्मर होता है उसका नाम होता है ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर, ऑप्शन आपके D. Next question, winding machine. यहाँ पे आपके सामने एक वाइंडिंग मशीन दिख रही है जिसके अंदर एक्स द्वारा चिन्हित इस पार्ट का नाम पूछा है, जिसका नाम होता है मेंड्रल।
मैंड्रेल, सॉरी मैंड्रेल। तो ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे हम, ऑप्शन सी मैंड्रेल या खराद का दुर्रा। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में ठोस पोल शू का उपयोग क्यों किया जाता है? तो हम देखते हैं जो पोल होते हैं वो सिलिकॉन स्टील के बनाए जाते हैं, लेकिन उनके आगे जो पोल शू लगा होता है वो किसका होता है? एक सॉलिड होता है, पत्तियों के रूप में नहीं होता है। तो उसका उपयोग करने का मेन उद्देश्य है रिलक्टेंस को कम करना। नेक्स्ट है थ्री फेज इंडक्शन, नेक्स्ट है three phase squirrel cage induction motor के अंदर स्लिप गति की गणना के लिए, तो N S minus N R ये होता है स्लिप आरपीएम में निकालने के लिए। अगर आपसे पूछे कि अंशीय स्लिप का फॉर्मूला क्या होगा, तो N S minus N R बटे एन एस, ये होता है अंशीय स्लिप के लिए। और आपसे पूछे प्रतिशत स्लिप, प्रतिशत स्लिप उसके लिए क्या हो जाएगा, N S minus N R into सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीसी मोटर में कम्यूटेटर संयोजन में प्रयुक्त प्रतिरोध तार का उद्देश्य है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कम्यूटेटर और वाइंडिंग के बीच में प्रतिरोध लगे हुए हैं। इन प्रतिरोध को लगाने का उद्देश्य क्या होता है? कम्यूटेशन को कम करना, क्योंकि ब्रश जो होते हैं एक वाइंडिंग पे टच होते हैं, फिर वो अगले कम्यूटेटर सेगमेंट पे जाएगा तो अगले वाइंडिंग में टच होगा। तो जैसे इस वाइंडिंग में करंट की दिशा ये है, तो जैसे ही वो सेगमेंट चेंज होगा तो क्या होगा, इसकी करंट की दिशा रिवर्स हो जाती है। तो अचानक करंट की दिशा बदलती है तो स्पार्किंग का मान बहुत ज़्यादा होता है और उसी को कम करने के लिए क्या प्रतिरोध हम लगाते हैं। ऑप्शन हो जाएगा धारा की दिशा को आसानी से पलटने के लिए।